हेलो दोस्तों, मैं धीरेन स्वागत करता हूं आपका exam study with sangeeta में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत का अंतरिक्ष कार्यक्रम से बनने वाले टॉप वन लाइनर क्वेश्चन की। दोस्तों, इस टॉपिक को हम युक्ति सार संग्रह के सामान्य अध्ययन बुक से यहाँ पर कवर कर रहे हैं, जिसमें सामान्य विज्ञान के पचास हज़ार से प्लस वन लाइनर क्वेश्चन दिए गए हैं। भारत का अंतरिक्ष कार्यक्रम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है एग्जाम के लिए, चाहे वे रेलवे के एग्जाम हो, ssc के या फिर किसी स्टेट लेवल का एग्जाम। ये वीडियो आप सुपर फास्ट रिवीजन के माध्यम से देख सकते हैं दोस्तों, यानी कि यदि आपका एग्जाम है तो आप एक नज़र यहाँ पर रख सकते हैं, क्योंकि यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं। वीडियो यदि आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। भारत का अंतरिक्ष कार्यक्रम। भारत सरकार द्वारा अंतरिक्ष आयोग और अंतरिक्ष विभाग की स्थापना कब की गई थी? तो ये की गई 1972 में। कब की गई? 1972 में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र का मुख्यालय कहाँ है? तो विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र का मुख्यालय है तिरुवनंतपुरम में। ठीक है, कहाँ पर? तिरुवनंतपुरम में। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि हम बात कर रहे हैं ISRO की। Indian space research organisation ISRO का मुख्यालय कहाँ है? तो ये बेंगलोर कर्नाटक में है। ठीक है, बेंगलोर कर्नाटक। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि ISRO का गठन कब हुआ था? तो ISRO का गठन किया गया 1969 में। कब किया गया? 1969 में। अंतरिक्ष उपयोग केंद्र कहाँ स्थित है? तो अंतरिक्ष उपयोग केंद्र ये अहमदाबाद गुजरात में स्थित है। श्री हरिकोटा हाई एल्टीट्यूड रेंज कहाँ स्थित है? तो Shri Harikota high altitude range Nellore Andhra Pradesh में है। श्री हरिकोटा का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तो श्री हरिकोटा का नाम बदलकर सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कर दिया गया। विकास एवं शैक्षिक संचार यूनिट कहाँ स्थित है? सही आंसर है अहमदाबाद गुजरात में। भारतीय मूल की प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री कौन थी? तो इनका नाम देखिए, इनका नाम है कल्पना चावला। ये भारतीय मूल की प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री थी। भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम से संबंधित एक इंपॉर्टेंट स्लाइड है, अंतरिक्ष केंद्र और इसकी इकाइयाँ, कार्य उद्देश्य देखेंगे। देखिए, सबसे पहले नाम आता है विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र तिरुवनंतपुरम का। तो रॉकेट अनुसंधान तथा प्रक्षेपण यान विकास परियोजना को बनाने तथा उन्हें क्रियान्वित करना इसका कार्य है। इसके बाद बात करेंगे ISRO उपग्रह केंद्र बेंगलोर की। तो देखिए, उपग्रह परियोजनाओं के डिजाइन, निर्माण, परीक्षण एवं प्रबंध कार्य करना इसका उद्देश्य है। फिर है सार।
श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश की बात कर रहे हैं। देखिए, इस केंद्र में भारतीय प्रक्षेपण यान के ठोस ईंधन ईंधन रॉकेट के विभिन्न चरणों का पृथ्वी पर परीक्षण तथा प्रणोदक का प्रसंस्करण किया जाता है। फिर है द्रव प्रणोदक प्रणाली केंद्र L P S C Thiruvananthapuram Bengaluru Mahendragiri. तो देखिए इसका काम क्या है, यह केंद्र यह केंद्र ISRO के उपग्रह प्रक्षेपण यानों और उपग्रह के लिए द्रव ईंधन से चलने वाली चालक नियंत्रण प्रणालियों और इंजन के डिजाइन, विकास और आपूर्ति के लिए कार्य करता है। महेंद्रगिरी केंद्र को 1 फरवरी 2014 से ISRO प्रोपल्सन कॉम्प्लेक्स के रूप में पदोन्नत किया गया है। अगला है मुख्य नियंत्रण सुविधा हासन कर्नाटक। तो देखिए इनसेट इनसेट उपग्रह के प्रक्षेपण के बाद की सभी गतिविधियां यथा उपग्रह को कक्षा में स्थापित करना, केंद्र से उपग्रह का नियमित संपर्क स्थापित करना, कक्षा में उपग्रह की सभी क्रिया क्रियाविधियों पर निगरानी एवं नियंत्रण का दायित्व इसी का होता है। फिर आता है भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला अहमदाबाद। अंतरिक्ष और संबंध विज्ञान में अनुसंधान एवं विकास करने वाला प्रमुख राष्ट्रीय केंद्र है ये। फिर है राष्ट्रीय दूर सं, दूर संवेदी agency N R S A Hyderabad. काम क्या है इसका? यह एजेंसी उपग्रहों उपग्रह से प्राप्त आंकड़ों का उपयोग करके पृथ्वी के संसाधनों की पहचान, वर्गीकरण एवं निगरानी करने की जिम्मेदारी रखती है। इसका मुख्य प्रमुख केंद्र बालानगर में है। लास्ट है दोस्तों आपका अंतरिक्ष उपयोग केंद्र अहमदाबाद। देखिए इसका प्रमुख कार्यों इसके प्रमुख कार्यों में दूरसंचार एवं टेलीविज़न में उपग्रह का प्रयोग, प्राकृतिक संसाधनों के सर्वेक्षण और दूरसंवेदन, मौसम विज्ञान, भूमापन, पर्यावरण पर्यवेक्षण आदि शामिल हैं इसके अंतर्गत। स्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी केंद्र की स्थापना कहाँ और कब की गई? तो स्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी की स्थापना थुम्बा में की गई 1965 में। सैटेलाइट टेलीकम्युनिकेशन अर्थ स्टेशन की स्थापना कहाँ और कब की गई थी? तो ये की गई अहमदाबाद में 1967 में। भारत का प्रथम उपग्रह था, तो भारत का प्रथम उपग्रह था आर्यभट्ट।
आर्यभट्ट को अंतरिक्ष में कब छोड़ा गया? इंपॉर्टेंट डेट है तो 19 अप्रैल 1975 को आर्यभट्ट को अंतरिक्ष में छोड़ा गया। रॉकेट प्रक्षेपण केंद्र की स्थापना कब और कहाँ की गई? तो ये की गई थुम्बा में, ठीक है, और ये कहाँ है? केरल में है और स्थापना हुई उन्नीस में। थुम्बा भूमध्यवर्ती रॉकेट प्रक्षेपण केंद्र कहाँ स्थित है? सही आंसर है केरल। भारतीय न्यूक्लियर विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो होमी जे भाभा को भारतीय न्यूक्लियर विज्ञान का जनक कहते हैं। परमाणु अनुसंधान केंद्र देख लेते हैं। देखिए, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र जिसको हम बार्क भी कहते हैं, ये मुंबई में है। इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र कलपक्कम तमिलनाडु में। उच्च प्रौद्योगिकी केंद्र इंदौर और परिवर्तनीय ऊर्जा साइक्लोट्रॉन केंद्र कोलकाता में है। बात करते हैं भारत में परमाणु विद्युत गृह की, तो तारापुर परमाणु विद्युत गृह, इसका स्थापना वर्ष है 1969, ये महाराष्ट्र में है और इसमें अमेरिका ने सहयोग किया था इसकी स्थापना में। फिर है रावत भाटा परमाणु विद्युत गृह, स्थापना वर्ष 1972 है, राजस्थान में है। ये इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछ लिया है और इसका सहयोगी देश है, यानी कि इसको स्थापित करने में सहायता की है कनाडा ने। कलपक्कम परमाणु विद्युत गृह उन्नीस सौ तिरासी में स्थापित हुआ, तमिलनाडु चेन्नई में है ये। फिर है नरोरा परमाणु विद्युत गृह, स्थापना वर्ष है 1991, उत्तर प्रदेश बुलंदशहर में है ये। नेक्स्ट है काकरापारा परमाणु विद्युत गृह, उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी स्थापना हुई और ये कहाँ पर है? सूरत गुजरात में। केगा परमाणु विद्युत गृह सन 2000 में इसकी स्थापना हुई और ये कर्नाटक में है। कहाँ पर? कर्नाटक में। कुडनकुलम परमाणु विद्युत गृह, कुडनकुलम परमाणु विद्युत गृह ये तमिलनाडु में है।